हलो दोस्तो नमस्कार स्वागत है आपका डिस गुरुजी में और फ्रेंड्स हम आपके लिए लेकर आए हैं डेली प्रेक्टिस टेस्ट बहुत ही इंपोर्टेंट इसके क्योशन है हर एक्जाम में पूछे जाते हैं आप किसी का भी एक्जाम देलो ये क्योशन जरूर जरू यहांपर आपके लिए क्योशन तैьте तो हमारा जो पहला क्योशन हें आज के प्रेक्टिस टेस्ट का वह ए कि इस्ट्रे नोवस्य सब्द का सही अर्थ चुने तो हमारा जो इसका option है option A है foolish, B है feasible, C है pretty और D है active तो जो इस्ट्रो नोवस शब्द होता है उसका अर्थ होता है दोस्तों इसका अर्थ होता है चालक मतलब जो सक्रिय होता है उसे हम कहते हैं इस्ट्रो नोवस अब यहाँ पर foolish का अर्थ होता है मुर्ख, Peaceful का होता है शान्ती और pretty का होता है मतलब गरीब या फिर मुर्ख ता पूर्ण कारे करने वाला और active का होता है हमारे शक्रिय है तो यहाँ पर जो हमारा इसका वो होगा शब्द पहचाने की जिसका spelling mistake हो या गलत spelt हो उसको सब पहचानना है तो एक तो हमारा है psychological it's correct क्योंकि इसके spelling एकदम गरेक्ट है psychological की spelling एकदम गरेक्ट है इसके बाद है pedo gogi pedo gogi भी यह शब्द है हमारा जो यह भी एकदम correct है इससे भाद है पेद्जा गूगी यह जो हमारा वर्ड है इसका जो selling मिस्टेक है इसमें वहले जो आहां पर जीवाए तो यहां पर जो है जी ओ जीवाई आना चोई यह जो हमारा इनकरेक्ट है यह शाईकोलोजि की स्पेलिंग वाला वहली हमारा किया है पर जो हमारा C option है, वो एकदम correct हो जाएगा, फिर इसके बाद है हमारा अगला question, कौन सा सब्द मुख्य शब्द ट्री से तर्ज मिलाता है, तर्ज मिलाता है, मतलब जिनका जो rhyming हो, वो सेम सेम हो, जैसे कि लस्ट बस्ट, गुड फुड ऐसे जो वर्स होते हैं, वो हमारे क्य दोनों की, तो यहाँ पर क्या जाएगा, हमारा B एकदम correct हो जाएगा, तो B हमारा जो D option है यहाँ पर, वो है हमारा एकदम correct answer, अब अगला question है, हमारा ignorance का विलोम शब्द हमें चुनना है, क्या करना है हमें, ignorance का विलोम शब्द चुनना है, अब victory हो गया, victory के वह आर्थ होता है हमारी किसी चीज की कहा तक वो valid रहता है, यह इसका अर्थ होता है, एक होता है हमारा knowledge, knowledge होता है हमारा ज्यान और positive हमारा होता है, सकारात्मकता, तो यहाँ पर कौन सा word है, जो ignorance का विलोम शब्द है, तो दोस्तों यहाँ पर जो ignorance का विलोम शब्द होगा, वो होगा knowledge, क्य सब्सक्राइब और हो जायगा है यहां अगला कि फिछ इसलेयरं में हिसाई हिसले जरूर शांवा सब्सक्राइब गर्ष्णर आंसर हो जाएगा है हमारा एक्दम करेक्ट किल्च त्व educator दो पर के लिए निस ज्या जरूर जरूर पूछे जाएंगे तब इसका जो सम्तुल्यश होगा एक बच्कakkse में सम्तुलय इसा मिनिटत चुटिस मिनिट और व ऐसके płascus नियुवयर्क का शम् Dafu क्या होगा लुट है सवाय उसके संघिलैन में अन्त्र रहता है भारत नियुवयरक का टांऌ fø़का गा वहिए क्याju एक से 1,5 गंटे का वहाँ पर डिफ्रेंस आ जाता है, इसके बाद हयागा, क्यूस्टन हमारा, विश्व प्रिम का विश्व का सबसे बड़ा जहरना कौन सा नहिएं है, विश्व का जो सबसे बड़ा जहरना है, वह कौन सा का फूसंट, ए हमारा वेनेजुएला, B ब्राउन जर्ना, सिकरा, कता, राटा, गवाथा और एक है अमारा वेरेड़े जर्ना तो विष्व का इन में से सबसे बड़ा जर्ना यूप को बताना झुए अगर आपको आंसे इसका प्रेक्टिस टेस्ट का सोने का आपेक्षिक घनत्व है, अब सोने का आपेक्षिक घनत्व कितना होता है यह आपको बताना है, एक है हमारा 13.598, ब है हमारा 19.257, C है हमारा 10.474, और D है 0.855, अब सोने का आपेक्षिक घनत्व आपको बताना है, तो बताइए कितना होता है सोने का आपेक्षिक घनत्व, तो सोने का आपेक्षिक घनत्व होता है, 19.257, यहाँ पर जो B आंसर है, उन सब का वो B आंसर हमारा यहाँ पर करेक्ट है, इसके बा प्रियोग होते हैं जैसे कि टूथ बूट एक अप्शन है तूथ बूट एक हमारा स्लो इस्टीडी और हमारा है टॉप एंड डाउन और एक हमारा रेट प्रियोग करते हैं यहाप के अटि इसका है इसका अगला क्योंशन है कि लिनियर प्रोग्रामिंग का ग्यान इसकी समस्य को हल करने में मदद करता है linear जो प्रोग्रामिंग है उसका ग्यान क्या करता है इसकी समश्या को हल करने मदद करता है किसकी समश्या को यह आपको बताना है ब्यापार की को उद्योग की को परिवन की को या सभी उपरोग सभी के समश्याओं को तो किसकी समश्या को हल करने के M X 2, फिर है हमारा M is greater than 0 का सममिती अक्ष है, यह क्या है यह आपको बताना है, धनात्मक Y अक्ष, B, रिनात्मक Y अक्ष, C, धनात्मक X अक्ष, या D, रिनात्मक X अक्ष, तो कौन सा अक्ष इसका होगा, यह आपको बताना है, तो यहाँ पर इसका अक्ष होगा, धनात्मक Y अ a answer है हमारा वो है हमारा एकदम correct answer क्योंकि क्या है वक्र y बराबर क्या है हमारा mx square फिर है हमारा costak में कि m is less greater than 0 तो यहां पर हमारा क्या आ जाएगा yx हमारा यहां पर आ जाएगा फिर इसके बाद है हमारा अगला question यदि ax बराबर b by by बराबर c and c z बराबर a है तो x y z बराबर क्या होगा एक बार फिट समझिए अगर हमारा क्या हो a x बराबर तो हो b by बराबर हो c और c z बराबर हो a तो x y z बराबर क्या होगा x होगा y होगा z होगा या one होगा तो इन सब का बराबर होगा हमारे यहां पर one क्योंकि क्या है x बराबर हमारा b है by बराबर c है और c, z बराबर है a तो x, y, z बराबर हो जाएगा a यहाँ पर जो d answer है वो है एकदम correct इसके बाद है हमारा अगला question कि जब x 4 plus 4 into 3 minus 5 into 2 minus 6 into 7 plus को x minus से विभाजित किया जाता है तो से इसका पता करें इसके बाद है plus 4 x minus 3 फिर है हमारा 5 x 2 minus 6 x 7 और फिर है x minus 3 से विभाजित किया जाता है तो सेस का पता करें तो इन में से कितना बसता है बताइए अगर answers आपको आता है तो comment box में comment करें तो यहाँ पर सेस बसता है 133 यहाँ पर सेस बसता है यहाँ पर b answer जो है वो हमारा correct है इसके बाद है हमारा अगला question की nc0 बराबर कितना होता है 0 n 2 n या 1 जो nc0 है इसका man क्या होगा यह आपको बताना है तो यहाँ पर इसका man होगा 1 nc0 बराबर 1 यहाँ पर जो d option है हमारा वो एकदम correct है इसके बाद है हमारा अगला question की 2 और 6 का harmonic mean है जो 2 और 6 है उसका harmonic mean आपको बताना है option a है हमारा 3 b है हमारा 4 c है हमारा 5 और d है हमारा 2 by 3 जो 2 और 6 है इसका harmonic mean क्या है तो 2 और 6 का harmonic mean होगा हमारे 3 यहाँ पर जो हमारा a option है वो है हमारा एकदम correct इसके बाद है हमारा अगला question की minus 2 और 3 इस quadrant में एक बिंदू है इस quadrant में एक बिंदू कौन सा है वो आपको बताना है Q1 है BQ2 है CQ3 है या DQ4 है कौन सा बिंदू इसमें है तो इसमें है हमारा Q2 यहाँ पर जो B option है वो है हमारा एकदम correct answer इसके बाद है हमारा अगला question की 1.25 बराबर कितना होता है 16 यहाँ पर है हमारे कौस्टक में 16 गुणा 1.25 बराबर कितना होगा यह आपको बताना है तो बताइए अगर answers मालू है तो comment कीजे option A है 8, B है 32, C है 64 और D है हमारा 128 यहाँ पर इसका correct answer होगा 32 यहाँ पर इसका correct answer होगा यहाँ पर जो B answer है वो है हमारा एकदम correct इसके बाद है हमारा अगला क्योशन की यदि AP का साथ गुणा शात्वा पद बराबर 11 गुणा ग्यारवा पद तो अठारवा पद क्या होगा अब एक बार समझें कि AP का जो साथ गुणा है वो सात्वा पद है और 11 गुणा जो है वो ग्यारवा पद है तो अठारवा पद क्य होगा option है 7 वा B 11 से 18 या D 0 तो यहाँ पर जो correct answer होगा वो होगा 0 क्योंकि यह 0 होगा यहाँ पर जो है D answer हमारा correct है इसके बाद है हमारा अगला question की A है फिर हमारे कोमा है फिर है A plus B फिर कोमा फिर A plus 2D यहाँ पर डेस डेस है फिर TN है इसका बताना है आपको इसका क्या होगा A plus N minus 1D A plus N plus 1D 2A plus ND और 2A minus ND तो यहाँ पर इसका correct answer होगा हमारे A plus N minus 1D यहाँ पर होगा इसका correct answer यहाँ पर जो A option है हमारा वो है एकदम correct इसके बाद है हमारा अगला question की Y बराबर X2 के graph को कहते हैं Y बराबर जो X2 का हमारा graph होता है इससे हम क्या कहते हैं तो इससे हम कहते हैं व्रत परवले चाप या सीधी रेका तो इससे हम परवले कहते हैं दोस्तों ध्यान रख लेना है आपको इसके बाद है हमारा अगला question किस generation के computer उसका शुत्र आपको बताना है तो यहां पर है CCL3, c h c i 3 c h c 4 c i और c h c i 4 तो इसका जो carbon tetra chloride है इसका शुत्र क्या होगा तो इसका सुत्र होगा हमारे c c i 3 यहाँ पर जो हमारा a option है वो है एकदम correct इसके बाद है हमारा अगला question सुस्क भर्प है ठोस carbon dioxide सुर्ष टोस carbon monoxide ठोस carbon acid सुर्ष टोस carbon dioxide यह ठोस carbon tetra chloride जो दोस्तों सुस्क भर्प होती है वो होती carbon dioxide CO2 जो है वो सुष्क भर्प होती है यहाँ पर जो हमारा c answer है वो है एकदम correct इसके बाद है अगला question magnetite का राशानिक शुत्र है option है mnCO3, bmgCO3, ckCO3, rdhgci2 तो इसका जो शुत्र है वो क्या होगा magnetite का तो magnetite का शुत्र होता है mgCO3, magnesium chloride को ही हम क्या बोलते magnetite बोलते magnesium carbonate को जो है हम magnetite बोलते तो यहाँ पर जो b answer है वो है हमारा एकदम correct magnesium carbonate इसके बाद है अगला question दो बिंदों के बीच विभवांतर मापने के यंत्र को क्या कहते हैं option है a meter b speedometer c volt meter या d garn meter जो दो बिंदों के बीच हम विभवांतर मापते हैं उस एंत्र को क्या कहते हैं तो हम इसे volt meter कहते हैं c answer हमारा यहाँ पर correct है इसके बाद है अगला question हमारा कोई माध्यम स्वयम में से एक ध्वनी तरंग को अपने इस गुण के कारण संचारित करता है कोई माध्यम क्या होता है स्वयम में से एक ध्वनी तरंग को अपने इस गुण के कारण संचारित करता है जड़त्व के कारण घरत्व के कारण प्रत्यास्ता और जड़त्व के कारण यह आपको बताना है memory card है input device है output device है या उप्रोक में से कोई ने जो mouse होता है दोस्तों वो होता है input device यहाँ पर जो b answer है वो है हमारा एकदम correct अगला हमारा question है कि चुम्बक ये तरंगे किस प्रकार की तरंगे होती अनुप्रस्त तरंगे अनुप्रस्त और अनुप्रस्त और अ प्रकार की तरंगे होती है इसके बाद है हमारा अगला question radio शक्रियता में प्रेशित विदुद्द चुम्बक ये विकरण है बीटा विकरण B, alpha विकरण C, gamma विकरण याडी X किरण किस प्रकार की किरण ये होती है यह आपको बताना है जो radio शक्रियता में प्रेशित विदु क्योशन रोग के उपचार में प्रीउक्त लेसर है जो रोग के उपचार में प्रेशित लेशर होता है वो कह अगला question energy gap इसमें सर्वोच होता है option है उस्मा रोदी में B àrd चालक में c daide में या धी धातू में तो दाटू में जो है दोस्तों यहाँ पर उश्मा रोदी में जो है एनरजी गेप सर्वोच होता है इसके बाद है हमारा अगला question जो दवाईवाप पर असर करती है वे क्या केलाती है तो दोस्तों आइंटी बोडी केलाती है विटामिन केलाती है हर्दे नीली की केलाती है हार्मोन केलाती है तो जो दवाईयां हमारे क्या हो रक्त प्रवापर असर करती है वे हर्दे नीली की है दवाईयां केलाती है C हमारा जो option है वो यहां पर एकदम correct है इसके बाद है हमारा अगला question निम्न में से सबसे मीठी सक्कर क्या है जो इसमें से सबसे मीठी सक्कर है वो है दोस्तों फ्रक्टोज जो है सबसे मीठी सक्कर होती है ध्यान रखना है आपको D answer हमारा यहां पर एकदम correct है इसके बाद है अगला question किसी इस्तित तरंग में जिस बिंदू पर अधिक तम विशाथ आपन होता है उसे क्या कहते है उप् जित्तम विश्टापन हो तो उसे anti-note केते है ए हमारा यहां पर एकदम correct answer है इसके बाद है अगला इसका रख्त रंगहीन होता है केच्वे का गोंगा का छिपकली का या तील चट्टा का तो दोस्तों जो तील चट्टा होता है उसका रंग रख्त रंगहीन होता है इसके बा पचास से साट डेसिबल सके सीमा की धोनी सुन सकता है बी answer हमारा यहां पर correct है इसके बाद है पोदे हरे होते हैं क्योंकि हरे प्रकास का वर्तन करते हैं बी हरे प्रकास को परावर्तित करते हैं सी यूवी प्रकास का उशोशन नहीं करते हैं या डी हरे प्रकास का उशोशन करते हैं तो दोस्तों ये जो हैं हरे प्रकास को परावर्टित करते हैं जिसके कारण क्या होते हैं पोदे हरे होते हैं इसके बाद है अगला क्योशन रक्त के जमने के लिए आउशक विटामिन है और विटामिन बी जो रक्त के जमने के लिए आउशक विटामिन है वो कौन सी ह वो है c ng। यहां पर हमारा c answer वो है एकदम पर करेक्ट है इसके बाद है स्थ्त ही अन्सर को कहتे हैं इससे हम बास्तश होता है। विज्यां पर करेक्ट है इसके बाद है अमारा अगला क्योर्षिन कार्पर्विस में मुझूद होते हैं पिस्टिल में एन्ड्रोशियल इसके जर्еты होता आए इस्टोमेटा जरिये मद्द सिरा के जरिये या पहली सेड उत्तक के जरिये जो पोदों में गेश्चों का विनिमें होता है वो होता है इस्टोमेटा के जरिये इसमें विनिमें होता है इसके बाद है अगला क्योशन निम ने एक मिश्रित ग्रंती है एडिनल बी अगनासे सी अंडासे याड किस से बनता है सेमीनल वैसिकल और स्वियर है से प्रीडे। उपर मेत हैर्सिक से किस्ते, केचुए का ककुन बनता है, तो दोस्तों जो केचुए का ककुन बनता है, वो बनता है, सली टेला से, यहांपर C आंसर एकदम करेक्ट है, इसके बाद है अगला क्योशन, निवंडमेश से सबसे महतोपून जीवन प्रकिरिया क्या है, मलतियाग, प्रकास अंसलेशन, पोशन, याडी परीवन, तो जो सबसे महतोपुन जीवन प्रकिरिया है, वो है प्रकास अंसलेशन, A आंसर, B आंसर जो हैं हमारा यहां पर, वो एकदम करेक्ट है, इसके बाद है अगला क्योशन, डार्क रियक्शन का अंतुत पादन, क्या है, ओप्शन यहने, CO2, B66, H2O, O6, C, ATP, RDP, G, जो डार्क रियेशन होता है, उसका अंतुत पादन क्या है, तो वो होता है, ATP, डार्क रियक्शन का अंतुत पादन होता है, ATP, इसके बाद है अगला क्योशन, इसकी उपस्तेती की परिक्शा करने के लिए, आयोडीन का प्रियोग किया जा सकता है, उप्शने, प्रकास की, B, स्टाज की, C, carbon dioxide की, RDP, glucose की, तो हम जो है, CO2 की परिक्शा, उपस्तेती की परिक्शा करने के लिए, आयोडीन का उप्योग कर सकते है, इसके बाद है, किस देश को, land of cakes के नाम से जाना जाता है, उप्शने, Scotland, B, England, C, Canada, RDP, उप्रोक में सिलाई मशीन का अविश्कार इन्हों ने किया था, किनों ने किया था, इशाक M. सिंगर ने, C. इशाक Newton ने, B. Ratan Tata ने, C. Max Müller ने, तो दोस्तों, इशाक M. सूलर ने, जो है, सिलाई मशीन का अविश्कार किया था, A, आंसर हमारा, यहाँ पर करेक्ट है, इसके बाद है, प्रसिद्ध पुस्तक क्रेसेंट मून इन्हों ने लिखी है, एमके गांधी ने, जवालना लेरु ने, रविंदरना टेगोर ने या इंद्रा गांधी ने, तो दोस्तों ये पुस्तक जो है वो रविंदरना टेगोर ने लिखी है, इसके बाद है अगला क्योशन, सयुखत राष्ट के वर्तमान सेक्रेटरी जनरल कौन है, तो दोस्तों हमारे आज के प्रेक्टिस टेस्ट में इतना ही, बाकी जानकरी के लिए आप डियेस कुरूजी के साथ जुड़े रहे, अगर आपके वीडियो अच्छा लगा हो, तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अब आपने फ्रेंड्स के साथ सेर कीजिए, थैंक ये सो मच फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वर्चिंग,